नमस्कार दोस्तों, THANKS ALL यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ, हार्दिक अभिनंदन करता हूँ दोस्तों। दोस्तों एक सूचना मिला है ग्रुप के माध्यम से, पर्लवाइन इंटरनेशनल ग्रुप है, उसमें बहुत ही ज़रूरी सूचना मिला है और यहाँ पे हिंदी में अच्छे से बताया भी गया है पूरा ये पैराग्राफ के माध्यम से, जिससे कि सभी को समझ में आ सके आखिर में ये न्यू अपडेट क्या है। तो लिखा है, सुप्रभात साथियों, पीवीसी मेटा टोकन सिस्टम ने दो दिन पहले कुछ नए बदलाव किए हैं। सीड फंडिंग वॉलेट से अधिक से अधिक पाँच पीवीसी मेटा टोकन रिडीम कर सकते हैं, जिसका पिचासी परसेंट टोकन फार्मिंग के PVC Meta token value wallet में और पंद्रह परसेंट न्यू फार्मिंग वॉलेट में जाएगा। टोकन फार्मिंग के पीवीसी मेटा टोकन वॉलेट से एक पीवीसी मेटा टोकन को ट्रस्ट वॉलेट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं और न्यू फार्मिंग वॉलेट से पाँच या दस पीवीसी मेटा टोकन द्वारा आपकी इच्छा अनुसार टोकन फार्मिंग कर सकेंगे। या खुद को अपनी टोकन फार्मिंग करने की चिंता नहीं है। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छा अपडेट लग रहा है मुझे। खुद की टोकन फार्मिंग भी होती रहेगी और जिस और जिसने जिसको अपने रेफ़र कोड से रेफ़र किया है उन सभी को टोकन फार्मिंग का फ़ायदा मिलता रहेगा। तो ये जो बदलाव हमें देखने को मिला था दोस्तों, अभी ज़्यादा दिन नहीं हुआ, दो से तीन दिन ही हुआ है। ये बदलाव सभी के लिए बहुत ज़रूरी था। मुझे इसलिए अच्छा लगा क्योंकि जो फार्मिंग हो रहा है पंद्रह परसेंट जो जा रहा है न्यू टोकन फार्मिंग में, तो दोस्तों कहीं ना कहीं हमको ही उसका फ़ायदा मिलने वाला है और साथ में जिन्होंने रेफ़र किया है उनको भी उन उस फार्मिंग का फ़ायदा मिलेगा, स्पीड में गति मिलेगी। तो इससे अच्छा बदलाव दोस्तों हो नहीं सकता था, जिससे कि आपका फार्मिंग भी होता रहे और आप पीवीसी मेटा को आप निकाल भी पाओगे और होल्ड भी कर सकोगे। और बहुत सारे मित्रों का यह भी एक प्रश्न बना हुआ है, क्या सर फार्मिंग करना ज़्यादा फ़ायदेमंद है या फिर पीवीसी को अपने वॉलेट में होल्ड करना? तो मैं आपको यही कहना चाहूँगा, वो आप पर निर्भर करता है आप क्या करना चाहते हो। किसी से भी आप इस विषय पर सलाह मत लो, दोनों चीज़ फ़ायदेमंद है, मेरे हिसाब से दोनों चीज़ ही फ़ायदेमंद है। लेकिन आप चाहो तो आप होल्ड कर सकते हो पीवीसी मेटा को, और आपको अगर लग रहा है कि मैं अपने जो पीवीसी मेटा है उसको फार्मिंग में दो गुना करना चाहता हूँ, डबल करना चाहता हूँ, तो वो भी आपके लिए कहीं ना कहीं उचित रहेगा ये इस अपडेट के अनुसार। तो सभी लीडर्स कहीं ना कहीं यहाँ पर यह अपडेट देख के बहुत खुश है, लेकिन उसमें से मैं देख भी पा रहा था कमेंट्स में लिख रहे थे गैस फीस का चार्ज बहुत ज़्यादा कर दिया गया है, इसका क्या करें। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर पीवीसी का कीमत बढ़ता रहता है, अगर पीवीसी का कीमत बढ़ता ही जा रहा है तो जो गैस फीस लग रहा है दोस्तों वो तो वो बहुत कम है। अगर कीमत इसका बढ़ता रहेगा, अगर मान लीजिए कि आप एक पीवीसी मेटा को निकालते हो और पीवीसी का कीमत अगर 20 से 30 बीयूएसडी रहता है, तो दोस्तों क्या फ़र्क पड़ता है गैस फीस भी ज़्यादा रहने से।
तो दोस्तों सोच को थोड़ा बड़ा भी करना होगा हमें अगर हम इस क्रिप्टो मार्केट में आए हैं तो। और मैं आपको एक बात बता दूं कि सिस्टम जो भी कर रहा है कहीं ना कहीं पीवीसी को, दोस्तों PVC Meta Token को यहाँ पर होल्डर की संख्या में बढ़ोतरी करवाने में लगा है। जो भी काम हो रहा है दोस्तों उससे सिस्टम का सबसे बड़ा जो है वो है होल्डर्स की संख्या को बढ़ाना। तो कहीं ना कहीं सिस्टम का काम सिस्टम पर हम छोड़ देते हैं और हम सिर्फ एक ही चीज़ चाहेंगे कि सिस्टम लगातार आगे बढ़ता रहे, उन्नति करता रहे, जिससे कि यूज़र भी इसके पीछे पीछे एक अच्छा इनकम लेगा और साथ में जो होल्ड होल्डिंग किया है जिन्होंने अपने पीवीसी को, वो भी एक बड़ा यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट कर पाएंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मेरे चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भी कुछ नए न्यू लेटेस्ट अपडेट आता है तो आपके बीच प्रस्तुत करने का पूरा पूरा कोशिश करूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।